कालू सुन लो, अगर आज तुम कोई काम वाली मासी ना लेकर आए तो घर की सफाई और बर्तन तुम्हें ही धोने होंगे।
काम वाली काम वाली काम वाली, मैं कहाँ से ले आऊं काम वाली? नहीं मिलती, मैं कल भी जंगल गया था।
जाओ तोते से जाकर पूछो, उसे जंगल में सारी काम वालियों का पता होता है। फिर कालू कौवा अपने घर से निकलता है।
यार तोते, कोई काम वाली है तुम्हारी नजर में क्या?
हाँ कौवे, एक चिड़िया मेरे पास कल ही आई थी, उसे काम की जरूरत है।
सुंदर जवान है क्या वो?
कौवे, तुमने काम वाली रखनी है या शादी करनी है उससे, जो उसके सुंदरता के बारे में पूछ रहे हो?
नहीं, मेरा मतलब जवान और स्वस्थ होगी तो फिर ही वो मेरे घर के काम कर पाएगी।
बेरी के पेड़ पर घर है उस चिड़िया का, तुम जाकर उससे पूछ लो। फिर कालू कौवा बेरी के पेड़ की तरफ चिड़िया के घर जाता है।
चिड़िया चिड़िया, मुझे तोते ने भेजा है, सुना है तुम काम की खोज में हो, मुझे एक काम वाली मासी की जरूरत है।
हाँ कौवे, मैं तो कई दिनों से काम की खोज में हूँ, मैं आपके घर के सारे काम अच्छे से करूँगी।
तो फिर ठीक है, तुम कल काम पर आ जाना और याद रखना मेरी पत्नी और तुम्हारी मालकिन बहुत गुस्से वाली है, ध्यान से काम करना।
जग्गू, जग्गू बेटा, यहाँ रसोई में मैंने सौ रुपए रखे थे, वो तुमने उठाए हैं क्या? ना ना मम्मा, नहीं पापा, वो पैसे जरूर पापा ले गए होंगे। आ ले एक बार कालू का बच्चा कमाता है नहीं और जो पैसे मैं जमा करके रखती हूँ ले जाता है बीड़ी पीने के लिए। रात को जब कालू कौवा घर आता है तो गोरी कौवी आते ही चढ़ाई कर देती है। कोई मिली काम वाली या नहीं आज भी?
मुझे पानी तो पीने दो, बताता हूँ।
कौवा पानी पीता है।
हाँ, एक चिड़िया मिली है, वो कल से काम पर आएगी।
और रसोई से पैसे क्यों उठाए थे तुमने?
पैसे? कौन से पैसे?
ऐसे मासूम बन रहे हो जैसे कभी चोरी की ही नहीं। पहले बाहर चोरियां करते थे, बाहर छोड़ दी तो अब घर में ही करने लगे हो। कालू कौवा अपने बेटे को घूर घूर कर देखने लगता है।
जग्गू, कहाँ है, कहाँ है तुम्हारी माँ के पैसे?
मम्मा, पापा घूर रहे हैं, पापा मुझे घूर घूर कर देख रहे हैं। खबरदार ओए कालू, जो मेरे जग्गू की तरफ मैली आंख से देखा तो। मेरा जग्गू ऐसी वैसी कोई हरकत नहीं करता।
दूसरे दिन जग्गू कौवा अपनी मम्मा के चुराए हुए पैसों से अपने दोस्तों के साथ पार्टी करता है।
कीकी और बुलबुले, ये पैसे मैंने अपनी मम्मा के चुराए थे, कल तुम भी चुरा लाना, कल फिर से पार्टी करेंगे। यार मैं जब भी मम्मा के पैसे चुराता हूँ मैं पकड़ा जाता हूँ। <laughs> तुम भी तुम भी मेरी तरह अपने पापा का नाम लगा दिया करो। वाह रे जग्गू, तू तो बड़ा तेज है। अब तो कल मेरे पापा भी मम्मा से पिटेंगे जब मैं मम्मा के पैसे चुरा कर पापा का नाम लगा दूंगा।
चिड़िया भी कौवे के घर काम पर आ जाती है।
चिड़िया, दो चार सौ तनख्वाह ज्यादा दे दिया करूंगी, मगर काम में कमी नहीं होनी चाहिए। ये काले बर्तन उठाओ और इन्हें चमका कर लाओ।
गोरी मालकिन, आप चिंता ना करें, मैं अपना काम बहुत सलीके से करती हूँ। ऐसे चिड़िया कौवे के घर में काम पर लग जाती है। चिड़िया बर्तन धोती है, घर की सफाई करती है, चिड़िया कपड़े धोती है और घर के सारे काम करती है और शाम को अपने घर चली जाती है। रास्ते से वो अपने बेटे के लिए खाना लेती है।
मम्मा आप सो जाएं, आप थकी हुई होंगी, मैं खाना खा लूंगा।
नहीं मेरे बेटे, हम माँ बेटा दोनों साथ में खाएंगे, अभी मैंने भी खाना नहीं खाया। दोनों माँ बेटा खाना खाते हैं। दूसरे दिन जब मम्मा चिड़िया काम पर जाने लगती है तो कुकू अपनी मम्मा से कहता है,
मम्मा मैं भी आपके साथ जाता हूँ, मैं काम में आपकी मदद करूँगा।
कुकू बेटा, आपको कौन सा काम करना आता है?
मम्मा मैं घर की सफाई कर सकता हूँ, आप दूसरे काम कर लेना और मैं कौवे मालिक के घर की सफाई कर दूंगा।
फिर चिड़िया अपने बेटे को साथ ले जाती है।
तुम तुम मेरे कमरे से दूर ही रहना। जग्गू दोस्त, हम नदी पर भी तो साथ ही बैठते हैं। पहले तुम्हारी माँ हमारे घर काम नहीं करती थी, अब तुम हमारी नौकरानी के बेटे हो, इसलिए अब मैं तुम्हारे साथ बात नहीं करूँगा।
ऐसा कहते हुए जग्गू कौवा अपने खिलौनों से खेलने लगता है और कुकू घर की सफाई करने लगता है।
चिड़िया, जब काम खत्म हो जाए तो तुम चली जाना, मैं आज अपनी माँ वाले जंगल जा रही हूँ।
जी मालकिन, बस मेरा थोड़ा सा ही काम बाकी है। गोरी चली जाती है और जग्गू कौवा अपनी मम्मा की अलमारी खोलता है। उसे तो चोरी की बुरी आदत थी। वो अपनी मम्मा के पैसे चुराता है और घर से भाग जाता है। वो सीधा फास्ट फूड की दुकान पर जाता है और वहां जाकर पार्टी शुरू करता है। चिड़िया और उसका बेटा भी काम ख़त्म करके घर चले जाते हैं।
शाम को घर वापस आते हुए गोरी कव्वी अपने बेटे के लिए मिठाई लेती है। जब वो घर आती है तो जग्गू सोया हुआ था। उठो उठो जग्गू बेटा, मिठाई खा लो। और तुम्हारे पापा कहाँ हैं?
मम्मा, पापा तो सुबह से ही घर नहीं आए और मिठाई की भी मुझे भूख नहीं है।
फिर गोरी का ध्यान अपनी अलमारी में जाता है। दरवाजा खुला था। गोरी देखती है कि अलमारी में पैसे नहीं हैं। जग्गू, जग्गू बेटा इधर आ, यहाँ मैंने कुछ पैसे रखे थे।
अब अगर पापा का नाम लगाया तो पकड़ा जाऊंगा, पापा तो सुबह से घर ही नहीं आए।
गोरी फिर से पूछती है, जग्गू बेटा क्या तुम्हारे पापा घर आए थे?
न, न, नहीं नहीं मम्मा, पापा तो नहीं आए, मगर उस काम वाली का बेटा अलमारी के पास पास घूम रहा था।
ले गया, वही मेरे पैसे निकाल कर ले गया। मैं अभी जाती हूँ चिड़िया के घर। इतने में कालू कौवा भी आ जाता है। वो चिड़िया काम वाली का बेटा मेरे पैसे चुरा कर ले गया है।
मैं तो सुबह से बाहर था, अगर मैं घर होता तो आज फिर जग्गू मेरा नाम ही लगाता। जग्गू सच सच बताओ, ऐसे झूठ नहीं बोलते बेटा।
मम्मा मम्मा पापा घूर रहे हैं। शर्म करो कालू, मेरे बेटे पर क्यों इल्जाम लगा रहे हो? गोरी कव्वी गुस्से में चिड़िया के घर जाती है। छोटे पक्षियों के छोटे ही काम होते हैं। चिड़िया अपने बेटे से पूछो, इसने मेरी अलमारी से पैसे चुरा कर कहाँ रखे हैं? नहीं नहीं मम्मा, मैं तो गोरी आंटी मालकिन की अलमारी के पास भी नहीं गया। कुकू, कुकू बेटा सच सच बताओ, मुझे शर्मिंदा ना करना बेटा। ये तुम्हारे साथ इसीलिए तो गया था, और इसे वहाँ क्या जरूरी काम था? अब तो कुकू की मम्मा भी कुकू पर शक करने लगी थी। कुकू बेटा जल्दी बताओ, वरना मैं बहुत मारूंगी तुम्हें। कुकू रोने लग जाता है। नहीं मम्मा, मैं सच कह रहा हूँ, मुझे कुछ मालूम नहीं है। रात को सब सोए हुए थे।
बचाओ बचाओ, कोई मेरे मम्मा पापा को बचाओ, मेरे मम्मा पापा नदी में डूब गए हैं, कोई मेरी मदद करे।
तुम चोर हो, कोई तुम्हारी मदद नहीं करेगा। तुम चोर हो, तुम चोर हो, चोर हो, चोर हो, कोई चोर की मदद ना करे, इसके मम्मा पापा को मर जाने दो।
मम्मा मम्मा पापा पापा।
ऐसे चिल्लाता हुआ जग्गू कौवा उठकर बैठ जाता है और रोने लग जाता है। जग्गू, जग्गू बेटा क्या हुआ है? कोई डरावना सपना देखा है क्या?
मम्मा मम्मा मैं चोर हूँ, मैंने ही उस दिन आपकी रसोई से पैसे चुराए थे और, और पापा का नाम लगाया था। मम्मा कल भी आपकी अलमारी से पैसे कुकू ने नहीं बल्कि मैंने चुराए थे।
मम्मा, मम्मा मुझे माफ कर दें, मम्मा मुझे माफ कर दें। कालू कौवा भी उठ जाता है।
गोरी, चोरी करना गलत है। मुझे इसका एहसास जब हुआ तो मैं बूढ़ा हो चुका था। हम बहुत भाग्यशाली हैं जो हमारा जग्गू अभी ही सीधे रास्ते पर आ गया है।
बेटा, मैंने उस चिड़िया के बेटे की बहुत बेइज्जती की बेचारे की। मम्मा, मैं कल कुकू से सॉरी कर लूंगा। फिर दूसरे दिन जग्गू कौवा कुकू के लिए गिफ्ट लेकर उसके घर जाता है। जग्गू की मम्मा भी साथ थी।
चिड़िया, मेरा जग्गू कुछ कहना चाहता है कुकू से। कुकू, मेरे दोस्त, मुझे माफ कर दो, मैंने मम्मा से झूठ बोला कि पैसे तुमने चुराए हैं।
कुकू बेटा, जग्गू ने अब वादा किया है कि अब कभी भी चोरी नहीं करेगा। फिर कुकू और जग्गू एक दूसरे को गले लगा लेते हैं और मम्मा चिड़िया अपने बेटे की सच्चाई पर बहुत खुश थी। प्यारे दोस्तों, इस कहानी को लाइक, अपने दोस्तों के साथ शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। आपका धन्यवाद। गोरी कौवी और कालू कौवे की शादी हो जाती है। गोरी कौवी कालू कौवे को बहुत पसंद करती थी, परंतु गोरी कौवी ये नहीं जानती थी कि कालू कौवा तो बहुत कामचोर और काहिल है, वो तो कोई काम धंधा ही नहीं करता।
ला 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 ला, हो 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 हो, मेरी शादी हो गई, मेरी शादी हो गई।
ऐसे बैठे गाने ही गाते रहोगे या जाकर मेरे लिए भोजन भी लाओगे?
मैंने तुमसे शादी इसलिए की है कि मुझे भोजन लाने में बहुत दिक्कत होती थी। अब तुम आ गई हो ना, जाओ और अपना भी भोजन ले आओ और मेरा भी।
मैं अपने भाइयों के लाड प्यार में पली बड़ी हूँ, मेरे भाई मेरी हर इच्छा पूरी करते थे।
तो फिर भाई साथ ही ले आने थे, या फिर उन्हें कहो कि तुम्हारा और मेरा भोजन भेज दें।
अब मुझे भूख लगी हुई है, मैं भोजन खाऊं, फिर आकर देखूंगी तुम्हें। फिर गोरी कौवी गुस्से में वहां से चली जाती है। क्या हुआ गोरी बहन, आप आज पहले ही दिन घर से बाहर कैसे?
चिड़िया, मैं क्या करूं, मेरे साथ धोखा हो गया है। मुझे क्या पता था कि कालू कौवा कुछ भी नहीं करता और इतना काहिल है। मैंने उसे भोजन का कहा तो कहने लगा कि जाकर खुद ले आओ।
गोरी बहन, आप चिंता ना करें, कालू भाई ने शुरू से ही कोई काम नहीं किया, परंतु अब जब जिम्मेदारी पड़ेगी ना तो खुद ही ठीक हो जाएंगे।
मुझे बहुत भूख लगी है।
मेरे पास ये कुछ दाने हैं, इनमें से कुछ आप रख लें, खुद भी खा लेना और कालू भैया को भी दे देना।
गोरी वो दाने लेकर खुशी खुशी अपने घर चली जाती है। ऐसे ही कुछ दिन गुजर जाते हैं और फिर तंग आकर गोरी कव्वी एक दिन अपने भाइयों को एक चिट्ठी लिखती है।
भाई, मैंने कालू से शादी करके बहुत बड़ी गलती की है। मेरा जरा भी ध्यान नहीं रखता, ना ही भोजन ला कर देता है। अगर कोई बात करूं तो मारता भी है और हर समय सोया रहता है। भाई मुझे आकर ले जाएं, नहीं तो मैं आत्महत्या कर लूंगी। आपकी बहन गोरी कव्वी।
माँ, माँ गोरी बहन की चिट्ठी है।
ठीक तो है मेरी बेटी, क्या लिखा है मेरी बेटी ने चिट्ठी में?
माँ, गोरी बहन बहुत परेशान है, उसका पति उसे मारता भी है और भोजन भी नहीं लाकर देता।
मुझे तो पहले ही वो कोई आवारा कौवा लगता था। मैं आज ही जाकर अपनी बेटी को ले आती हूँ। दो दाने ही तो खाएगी मेरी बेटी।
ऐसा कहते हुए गोरी की माँ गोरी को लेने निकलती है।
गोरी, मैं धीरे धीरे खुद को बदल लूंगा, आप प्लीज ऐसा ना करें, मुझे छोड़कर ना जाएं।
मैंने तुमसे शादी करके गलती की थी और अब तुम्हारे साथ और रहने की गलती मैं नहीं करूंगी।
ऐसे ही गोरी की माँ भी आ जाती है।
बड़ा बदमाश है तुम, अब मारो मेरे सामने, मैं देखती हूँ तुम कैसे मेरी बेटी को मारते हो। बोलो, अब बोलो, अब चुप क्यों हो?
माँ जी, मैंने इसे मारा तो नहीं है, भोजन के लिए लड़ाई हुई थी मेरी इससे, वो भी मैं सुधर जाऊंगा। आप प्लीज मेरी पत्नी को मेरे पास ही रहने दें।
नहीं माँ, मैं अब इसके साथ नहीं रहूंगी।
फिर गोरी कव्वी की माँ गोरी को साथ लेकर चली जाती है।
चिड़िया बहन, मेरी पत्नी मुझे छोड़कर चली गई है, आप प्लीज मेरे साथ चलें और समझाएं उसे।
वो तुम्हें छोड़कर नहीं जाएगी तो और क्या करेगी? तुम तो एक भोजन नहीं लाकर दे सकते उसे, बाकी तुम और क्या करोगे?
मैं बहुत कोशिश करता हूँ खुद को बदलने की, परंतु नहीं कर पाता।
तो फिर जब खुद को बदल लो तो फिर जाना और ले आना अपनी पत्नी को। ऐसे ही कुछ दिन गुजर जाते हैं और फिर एक दिन गोरी कव्वी को अपनी तबीयत कुछ खराब लगती है। वो बुलबुल दी के पास जाती है। बधाई हो गोरी, तुम एक अंडे की माँ बनने वाली हो। ये क्या गोरी, तुम्हें खुशी नहीं हुई ये सुनकर?
नहीं नहीं, मैं बहुत खुश हूँ।
फिर गोरी कव्वी वहाँ से चली जाती है। वो एक पेड़ पर बैठ जाती है।
मैं अपने बच्चे को क्या बताऊंगी कि इसका पापा कहाँ है और बिना पिता के मैं कैसे अपने बच्चे का पालन पोषण करूंगी। हो सकता है कालू अब सुधर जाए। मैं माँ जी से कहती हूँ मुझे कालू के पास ही छोड़ आए।
ऐसा सोचते हुए गोरी कौवी अपनी माँ के घर जाती है। गोरी जब घर जाती है तो वहाँ कालू को देख हैरान हो जाती है।
गोरी, मैंने माँ जी से माफी मांग ली है, चले मैं आपको लेने आया हूँ।
गोरी बेटी, कालू बहुत शर्मिंदा है और ये मिनती कर रहा है, फिर से कुछ ऐसा वैसा ना करने का वचन दिया है इसने। हाँ माँ, मैं भी अब वापस अपने घर चली जाना चाहती हूँ।
ये सुनकर कालू तो बहुत खुश हो जाता है।
जो हुआ सो हुआ, अब मैं तुम्हें एक अच्छा पति बनकर दिखाऊंगा।
फिर कालू और गोरी कौवी वापस अपने घर चले जाते हैं।
पति जी, एक खुशी की खबर है आपके लिए।
बताओ बताओ गोरी, क्या बात है?
कालू जी, आप पिता बनने वाले हैं, मेरे अंडा होने वाला है।
क्या? क्या सच में मैं पिता बनने वाला हूँ?
सच कालू जी।
अब तो मैं अपनी पत्नी का बहुत अच्छे से ध्यान रखूंगा। तुम घर में आराम करो और मैं आपके लिए भोजन ले आता हूँ।
ऐसे कौवा गोरी के लिए भोजन लेने चला जाता है। वो उड़ता है, उसे कुछ समझ नहीं आ रही थी कि भोजन कहाँ से मिलेगा। फिर वो तोते और कबूतर को एक पेड़ पर बैठे देख वहाँ चला जाता है।
तोते यार, मैं भोजन ढूंढ रहा हूँ, परंतु मुझे तो कुछ मिल ही नहीं रहा, मेरी मदद करें।
ये सुनकर तोता और कबूतर हंसने लग जाते हैं।
भोजन? और तुम पहले तो कभी तुम्हें भोजन ढूंढते नहीं देखा। और कौवे जी, भोजन सुबह के समय मिलता है, इस समय तो सब पक्षी भोजन लेकर अपने घरों को चले जाते हैं। तो फिर तोते और कबूतर यार, कल जाते हुए मुझे भी अपने साथ ले जाना, मैं भी भोजन की खोज को जाऊंगा। अब मैंने खुद को बदल लिया है क्योंकि मैं अपना घर बसाना चाहता हूँ।
अगर तुमने सच में खुद को बदल लिया है तो फिर हम सुबह जाते समय तुम्हें साथ ले जाएंगे।
फिर कौवा वहाँ से चला जाता है। उसे उड़ते उड़ते एक पेड़ पर एक अमरूद नजर आता है। वो खुशी खुशी वहाँ उतरता है।
चलो कम से कम पत्नी जी के भोजन का तो बंदोबस्त हुआ।
फिर कौवा वो अमरूद लेकर अपने घर चला जाता है।
क्या आपने कुछ खाया है?
हाँ हाँ, मैंने तो चावल खा लिए थे।
कालू झूठ में ऐसा कहता है। ऐसे अब वो दोनों एक दूसरे से प्यार करने लगे थे। संतान की खुशी ने उनकी जिंदगी बदल दी थी और वो दोनों खुद को बदलने की कोशिश कर रहे थे।
दूसरे रोज कौवा मुंह अंधेरे ही बाकी सब पक्षियों के साथ भोजन लेने चला जाता है। ऐसे ही कुछ दिन गुजर जाते हैं और गोरी कौवी एक सुंदर सा अंडा देती है, जिसे कुछ दिनों बाद एक काला काला छोटा सा बेटा कौवा निकलता है, जिसे देख वो दोनों कुछ ज्यादा ही खुश थे।
गोरी, अब मुझे पता चला कि जिंदगी का असल मकसद क्या होता है। जो खुशी मुझे अपने परिवार के लिए जीने से मिलती है वो मुझे अकेले में कभी ना मिली थी। मैंने बहुत चोरियां की, बहुत बुरे काम किए और मेरे इस बेटे के कारण मैंने सब छोड़ दिया।
मुझे भी माफ कर दो कालू जी, मैं जो आपको छोड़कर चली गई थी। मैं भी अगर सब्र और बर्दाश्त करती तो समय तो गुजर ही जाना था।
फिर जंगल में तेज बारिश शुरू हो जाती है।
हमारे घर में तो भोजन भी नहीं है और बारिश भी तेज है। हमारे इस छोटे बच्चे को किसी नरम नरम फल की जरूरत होगी।
आप ऐसे हालात में भोजन की खोज को ना जाएं।
नहीं गोरी, मैं अपने बेटे को भूखा नहीं देख सकता।
और फिर कालू कौवा तेज बारिश में घर से निकलता है। कौवे को तेज बारिश में जाता देख चिड़िया उसे आवाज देती है, कालू, ओए कालू, सुनो तो, कहाँ जा रहे हो?
मेरे घर में एक छोटा सा बेटा आया है और घर में खाने को कुछ नहीं था। मैं कोई नरम नरम फल लेने जा रहा हूँ।
अब बताओ कालू, पहले वाली जिंदगी अच्छी थी या अब वाली?
चिड़िया बहन, सच पूछो तो जीने का मजा ही अब आया।
बारिश के लिए भोजन का बंदोबस्त पहले से कर लेते हैं।
चिड़िया बहन, मैं सब सीख जाऊंगा।
अब आप ऐसा करें कि पहाड़ों पर जाएं, वहाँ एक बड़ा पेड़ है जिस पर मीठे मीठे जामुन लगे हुए हैं, आप वो ले आएं। फिर कालू कौवा चिड़िया को धन्यवाद बोलकर वहाँ से चला जाता है। पहाड़ों पर कालू को वो फल मिल जाते हैं और उसे एक ऐसी खुशी मिलती है जिसकी कल्पना वो कभी नहीं कर सकता था, क्योंकि उसने अपने छोटे बेटे के लिए भोजन ढूंढ लिया था। इस कहानी से हमें सीख मिलती है कि जिंदगी हौसले और बर्दाश्त से गुजारो और फैसले करते समय सोच समझकर फैसले करो, क्योंकि अगर थोड़ा मुश्किल समय गुजर जाए तो हो सकता है कि आने वाला समय आपके लिए ढेर सारी खुशियां लेकर आए। ये कहानी तीन दोस्तों की है। लंबे समय की बात है। किसी जंगल में तीन दोस्त रहते थे, कबूतर, कालू कौवा और rano chidiya। वो पक्के दोस्त थे। वो हर मुश्किल समय में एक दूसरे की मदद करते और एक दूसरे का ख्याल रखते। फिर जंगल में सूखा आ गया और वो तीनों दोस्त परेशान होकर एक पेड़ पर बैठे हुए थे।
और फिर कबूतर अपने दोस्तों से कहता है,
आखिर कब तक हम यहाँ भूख और प्यास बर्दाश्त करेंगे? अगर हम परावास करने से डरते रहे तो हम यहीं मर जाएंगे, लेकिन अगर हम परावास करें भी तो किस दिशा में?
बेहतर यही है कि हम यहाँ से परावास कर ही जाते हैं। कबूतर, तुम्हारे ख्याल में हमें किस दिशा में जाना चाहिए?
rano chidiya, अगर मेरी मानो तो हम पूर्व वाले जंगल की तरफ चले जाते हैं। वहाँ नदी भी है और दाना भी आसानी से मिल जाता है, लेकिन वहाँ की चीलें मशहूर हैं शिकार करने में। वहाँ जाकर मरने से तो बेहतर है हम यहीं भूख से मर जाते हैं। अगर मेरी मानो तो हम पश्चिम वाले जंगल की तरफ जाते हैं, वहाँ का मौसम भी ठीक है और वहाँ दाना भी मिल जाता है।
तो फिर देर कैसी, चलो हम आज ही परावास कर जाते हैं पश्चिम की तरफ। और फिर वो तीनों कौवे की बात मान लेते हैं और पश्चिम की तरफ जाने का फैसला करते हैं।
सफ़र ज़्यादा है और ख़तरनाक भी। हम सब दोस्त वादा करें कि हर मुश्किल में एक दूसरे का साथ देंगे। हम वादा करते हैं कि हम इस सफ़र में एक दूसरे का साथ नहीं छोड़ेंगे। अगर मरे तो इकट्ठे मरेंगे और अगर जिए तो भी इकट्ठे।
और फिर वो तीनों ऐसे वादा करके वहाँ से पश्चिम की तरफ चले जाते हैं। वो तीनों सारा दिन उड़ते हैं, वो बहुत तेज उड़ते हैं और वो शाम होने तक अपना जंगल छोड़कर दूसरे जंगल में दाखिल हो जाते हैं। और फिर रात हो जाती है और वो तीनों उस अजनबी जंगल में एक पेड़ पर बैठ जाते हैं। कौवे भैया, आप पहले कभी आए हैं इस दिशा में?
नहीं रानो, मैं भी पहली दफ़ा ही आया हूँ इस तरफ। तो फिर ऐसे ही ले आए तुम हमें इस तरफ? अगर रास्ता भूल गए तो फिर क्या होगा?
कबूतर भैया, आप ना घबराओ, जब तक हम तीनों दोस्त एक दूसरे के साथ हैं हमें कोई खतरा नहीं है।
इस जंगल का राजा पता नहीं कौन है, कोई अच्छा पक्षी है या कोई बुरा।
कबूतर भैया, हमें क्या लेना देना इस जंगल के राजा से, हम तो परावासी हैं और कोई भी राजा हो किसी परावासी पक्षी को कोई नुकसान नहीं पहुंचाता।
अब सो जाना चाहिए क्योंकि कल फिर सारा दिन सफर करना है, ऐसे हम बीमार हो जाएंगे। लेकिन हम सब एक साथ नहीं सोएंगे, हम में से एक पक्षी पहरा देगा और बाकी दो सोएंगे और हम ऐसा बारी-बारी करेंगे।
ये ठीक है, कबूतर और कौवे तुम दोनों सो जाओ, पहले मैं ध्यान रखती हूँ और फिर मैं कबूतर तुम्हें जगा दूंगी और फिर बाद में रात के पिछले पहर कौवा भैया पहरा देगा। और फिर ऐसे कौवा और कबूतर सो जाते हैं और rano chidiya बहुत अच्छे से आसपास का ध्यान रखती है। वो कभी-कभी उड़ती और इधर-उधर थोड़ी दूर तक देखकर वापस आकर बैठ जाती। ऐसे ही चिड़िया कबूतर को जगा देती है। कबूतर भैया, आधी रात हो गई है, अब मैं थोड़ा सो लूं और फिर जब रात का पिछला पहर हो तो तुम कौवे को जगा देना।
rano chidiya, तुम सो जाओ, मैं रखता हूँ अब ध्यान।
और फिर चिड़िया सो जाती है और कबूतर भी अच्छे से ध्यान रखता है, लेकिन समय गुजरने का पता ही नहीं चलता और रात का पिछला पहर हो जाता है। और फिर कबूतर कालू कौवे को जगाता है।
कालू जी, अब ऐसा ना हो कि तुम भी सो जाओ और कोई हमें नुकसान ही पहुंचा दे। तुम बेफिक्र होकर सो जाओ, कालू कौवे के होते हुए तुम्हें क्या फिक्र।
और फिर कबूतर सो जाता है। थोड़ी ही देर बाद वहाँ दो उल्लू आ जाते हैं और वो पास वाले पेड़ पर बैठ जाते हैं और वो आपस में बातें करने लगते हैं।
राजा जी ने कहा है कि अगर कल तक कान साफ करने के लिए कोई दास ना ढूंढ कर लाए तो मेरा दाना पानी बंद हो जाएगा। हम कल सुबह दूसरे जंगल में जाएंगे। सुना है वहाँ थोड़े से गंदम के दाने देकर कोई ना कोई पक्षी मिल जाता है। तुम फिक्र ना करो, हम कल दूसरे जंगल से दास खरीद लाएंगे।
कौवा बैठा इन उल्लुओं की बात बहुत विचार से सुन रहा था।
अगर मैं इन्हें दो दास बेच दूं फिर तो मुझे ढेर सारे गंदम के दाने मिलेंगे। क्यों ना मैं कबूतर और चिड़िया को ही इन्हें बेच दूं।
और फिर ऐसा सोचते हुए कौवा इन उल्लुओं के पास जाता है।
अगर मैं आपको दो दास बेचूं तो बदले में मुझे क्या दोगे तुम?
वो उल्लू बहुत खुश हो जाते हैं।
ढेर सारे गंदम के दाने, लेकिन तुम्हारे पास दास कहाँ से आए? वो देखो सामने एक चिड़िया और कबूतर। मैं तो जा रहा था इन्हें अगले जंगल बेचने, लेकिन अगर तुम रख लो तो मैं वापस चला जाऊंगा, मेरा सफर बच जाएगा। अच्छा तो फिर ठीक है, तुम मेरे साथ चलो, मैं तुम्हें ढेर सारी गंदम देता हूँ। और बड़े फौजी, तुम इन दासों को लेकर राजा जी के पास जाओ। मेरी एक छोटी सी इच्छा है कि इन्हें मेरे जाने के थोड़ी देर बाद ही लेकर जाना। ऐसा ना हो कि ये मेरी मिन्नती करने लग जाएं और मुझे इन पर दया आ जाए।
और फिर ऐसा कहते हुए कौवा दूसरे उल्लू के साथ गंदम लेने चला जाता है।
उठो भी दासो, उठो, अब सोने का समय गया, सुबह होने वाली है। और फिर ऐसे कबूतर और rano chidiya डरते हुए जल्दी से उठ जाते हैं।
आप कौन हो और हमारा दोस्त कहाँ है कालू कौवा?
दोस्त नहीं, वो तुम्हारा मालिक था, वो तुम्हें हमें बेच गया है ढेर सारी गंदम के बदले। और अब तुम जल्दी से मेरे साथ चलो, अब से तुम हमारे राजा जी के दास हो। ये ना समझना कि मैं अकेला हूँ, अगर कोई होशियारी की तो पूरी सेना को बुलवा लूंगा।
वो उल्लू उनकी कोई भी बात सुने बगैर ही ऐसे बोले जा रहा था।
उल्लू जी, हम तो इज्जतदार पक्षी हैं, हम कोई दास नहीं हैं और वो कौवा हमारा दोस्त है। हम पश्चिम वाले जंगल की तरफ जा रहे हैं। रात हो गई थी इसलिए थोड़ा आराम करने के लिए सो गए थे। मैंने एक बार कहा कि हमने कीमत अदा की है तुम्हारी, ढेर सारी गंदम। अब तक तो वो कौवा गंदम लेकर दूसरे जंगल भी पहुंच चुका होगा। अब सीधे से तुम मेरे साथ चलते हो या मैं बुलवाऊं सेना को?
कबूतर, कौवा जो हमारे साथ कर गया है तुम भी अच्छे से समझ तो गए हो। अब ऐसे अपनी आंखें बंद ना करो। अगर वो हमें बेच गया है तो हम दास ही हैं। बेहतर यही है कि हम अब इसके साथ चले जाते हैं। और फिर कबूतर चिड़िया की बात मान लेता है और वो दोनों उस उल्लू के साथ चले जाते हैं। और फिर सुबह हो जाती है, उन्हें राजा के पास ले जाया जाता है।
मिट्ठू राजा जी, कान की सफाई के लिए दास खरीद लाए हैं हम।
ये तो बहुत अच्छे दास दिख रहे हैं। और दासों, मैं आशा करता हूँ कि तुम अपना काम भी अच्छे से करोगे। हमने तुम्हारी कीमत अदा की है और बदले में तुम हमारा कान साफ किया करोगे।
और फिर ऐसे वो राजा वहाँ से चला जाता।
rano chidiya, मैं तो थक गया हूँ सुबह से दाने साफ कर करके, मेरा तो बुरा हाल हो गया है। ये कालू अच्छा नहीं करके गया हमारे साथ, ऐसा तो कभी सोचा भी नहीं था जो कालू हमारे साथ कर गया।
अब तो कबूतर जिंदगी इसी गुलामी में गुजारना होगी। और ऐसे वो शाम तक काम करते हैं और फिर शाम हो जाती है और मिट्ठू राजा भी वहाँ आ जाता है।
तुम तो बहुत अच्छे से काम करते हो, आज तक मेरे राज्य में तुमसे ज्यादा मेहनती कोई पक्षी नहीं आया। फौजी, आज से इनके भोजन में एक दाने का इजाफा कर दो।
और फिर ऐसे राजा जी खुश होकर वहाँ से चला जाता है। और फिर ऐसे ही दिन और रात गुजरते गए। और फिर एक दिन मिट्ठू राजा का बेटा खेलते खेलते कहीं दूर निकल जाता है और फिर शाम हो जाती है, लेकिन मिट्ठू राजा का बेटा वापस नहीं आता। हर तरफ शोर मचा हुआ था और सब पक्षी मिट्ठू राजा के बेटे को ढूंढ रहे थे। rano chidiya और कबूतर भी छोटे राजा को ढूंढते ढूंढते नदी की तरफ जाते हैं और फिर अचानक से rano chidiya की नज़र झाड़ियों पर पड़ती है। यहाँ उसे कोई पक्षी महसूस होता है और वो जैसे ही वहाँ जाती है, वो तो छोटा राजा था।
आंटी, मैं यहाँ खेलने आया था
और मेरा पाँव इन झाड़ियों में फंस गया। फिर rano chidiya उसे बाहर निकालती है और फिर कबूतर और rano chidiya छोटे राजा को अपने ऊपर बैठाकर राजा के पास चले जाते हैं। मिट्ठू राजा जैसे ही अपने बेटे को देखता है तो बहुत खुश हो जाता है। मेरे बेटे कहाँ चले गए थे? और फिर rano chidiya राजा को सारी बात बताती है। चिड़िया, तुम मेहनती होने के साथ साथ बहुत अच्छी भी हो। अगर आज तुम ना होती तो शायद मेरा बेटा कभी वापस ना आता। तुम आज से एक दास नहीं बल्कि मेरे साथ रहोगी और मैं हर फैसला तुम्हारे मशवरे से किया करूँगा। और फिर ऐसे rano chidiya मिट्ठू राजा की सलाहकार बन जाती है। अभी थोड़े ही दिन गुजरे थे कि कालू कौवा भी फिरता फिराता उसी जंगल में आ जाता है। वो बहुत भूखा था, उसने सुबह से कुछ भी नहीं खाया था। कौवा वहाँ एक पक्षी के पास बैठ जाता है।
पक्षी, मैं बहुत भूखा हूँ, क्या कुछ खाने को मिल सकता है? मेरे पास तो कुछ नहीं है, लेकिन तुम राजा के पास जाओ, क्योंकि हमारे जंगल का राजा मिट्ठू राजा बहुत अच्छा है। वो हर प्रवासी पक्षी को भोजन दे देता है। क्या तुम मुझे ले जाओगे राजा के पास? मैं उधर ही जा रहा हूँ।
और फिर ऐसे कालू कौवा उस पक्षी के साथ राजा के पास चला जाता है। लेकिन जैसे ही कालू कौवा राजा के पास जाता है तो राजा के पास rano chidiya और कबूतर को देखकर अपना मुंह दूसरी तरफ कर लेता है। rano chidiya भी कालू को पहचान लेती है। आ जाओ कालू कौवे, हमने तुम्हें पहचान लिया है, डर क्यों गए? चिड़िया, तुम इस अजनबी पक्षी को कैसे जानती हो? अजनबी नहीं राजा जी, ये वही कौवा है जो मुझे और कबूतर को आपके पास भेज गया था।
चिड़िया रानी और कबूतर, मुझे माफ कर दो। तुम्हें यहाँ भेजकर जब से मैं गया हूँ मैंने एक दिन भी खुशी नहीं देखी। अब भी भूखा सताया ही यहाँ तक पहुँचा हूँ।
और फिर rano chidiya कौवे को माफ़ कर देती है और राजा जी से थोड़े दाने लेकर कौवे को दे देती है और कौवा थोड़े दाने लेकर चुपचाप वहां से चला जाता है। इस कहानी से हमें सीख मिलती है कि जो कोई किसी को धोखा देता है उसके साथ कभी भी अच्छा नहीं होता।